ओके, तो इस लेक्चर में हमने levy की कुछ बात करनी है। Levy मतलब ambit of the tax, charge of the tax. और levy आप जब भी लॉ में पढ़ते हो दोस्तों तो आपको इस एंगल से पढ़ना है कि एग्जैक्टली क्या टैक्सेबल होता है इस लॉ में। और levy समझने के लिए Income Tax एक्ट का Section 1 से लेके Section 13 तक आपको पढ़ना पड़ता है। 1 टू 13 अगर आप पढ़ोगे तो आपको एक क्लियरिटी आ जाती है कि यहाँ पे क्या टैक्स होने वाला है। इसमें के कुछ सेक्शन तो आपके सिलेबस में भी नहीं है, but I am telling you from the overall perspective. Final पे आते आते आप लोगों को Section 1 टू Section 13 पढ़ना पड़ेगा to understand what exactly is taxable in the law. और उसका जो बेस सेक्शन है, बैकबोन सेक्शन है levy का, वो section 4 है, तो section 4 भी आप लोगों को पढ़ना पड़ेगा। ओके, वो मैं हमने लिख के दिया है तो मैं अभी उसके ऊपर ज्यादा टाइम नहीं डाल रहा। आपको टोटल इनकम डेफिनेटली निकालना पड़ेगा, तभी आप टैक्स निकाल पाओगे उसके ऊपर। सबसे पहले आपको रेसिडेंशियल स्टेटस लिखना होता है। मैंने आपको बहुत बार बोला है कि आपका जो फॉर्मेट होता है, फॉर्मेट, तो सबसे पहले हम क्या लिखते हैं, नेम ऑफ द असेसी लिखते हैं। नेम ऑफ द असेसी के बाद हम लीगल स्टेटस लिखते हैं। लीगल स्टेटस लिखने के बाद हम यहाँ पे क्या लिखते हैं, रेसिडेंशियल स्टेटस। तो लीगल स्टेटस क्यों लिखना जरूरी है यहाँ पे? तो उन्होंने स्टेप 1 पे रेसिडेंशियल स्टेटस लिखा है सर, क्योंकि रेसिडेंशियल स्टेटस डिपेंड होता है लीगल स्टेटस के ऊपर। इंडिविजुअल के नियम अलग है, Company के नियम अलग है, पार्टनरशिप Firms के नियम अलग है। तो पहले आपको लीगल स्टेटस पता करना होता है और उसके बाद उसका रेसिडेंशियल स्टेटस। अगर क्वेश्चन ने रेसिडेंशियल स्टेटस मेंशन नहीं किया होगा तो क्या अज्यूम करोगे? ओआर ना, ऑर्डिनरी Resident आप अज्यूम करोगे। Resident एंड ऑर्डिनरी Resident आपको अज्यूम करना है। तो वैसे रेसिडेंशियल स्टेटस कितने टाइप के होते हैं? एक तो होता है Resident और दूसरा क्या होता है, Non Resident. और Resident भी फर्दर क्या डिवाइड होता है, ordinary resident and non ordinary. ये Resident के दो टाइप है, कभी कभी इंडिया में रहने वाले और परमानेंटली इंडिया में रहने वाले, और Non Resident मतलब जो इंडिया में नहीं रहता। आप मुझे बताओ ज्यादा टैक्स किससे लेना चाहिए, रेसिडेंसी की Non Resident से? Resident से, क्योंकि गवर्नमेंट की फैसिलिटी ज्यादा कौन एंजॉय कर रहा होगा, Resident. इसलिए ऑर्डिनरी Resident का ग्लोबल इनकम इंडिया में टैक्सेबल होता है। ऑर्डिनरी Resident का ग्लोबल इनकम मतलब इंडिया में जो कमाता है वो तो होता ही है, कनाडा श्रीलंका में भी जाके कुछ कमाएगा तभी भी वो इंडिया में टैक्स हो जाएगा, क्योंकि वो इंडिया का Resident है। ठीक है ना, आगे चलता हूं। तो यहाँ पे उन्होंने ये बातें की है और कुछ एक डीम्ड Resident करके भी आगे जाके आपको कॉन्सेप्ट पढ़ना पड़ेगा। फिर इनकम को आपको अलग अलग हेड्स में क्लासिफाई करना पड़ता है, क्योंकि हर हेड का कंप्यूटेशनल मैकेनिज्म जो है वो अलग है। ठीक है ना, कितने हेड्स ऑफ इनकम है हमारे पास? 5। Section 14 क्या बोलता है? Section 14 बोलता है कि आपको, Section 14 बोलता है कि आपको इनकम को अलग अलग हेड्स में डिवाइड करना चाहिए। 5 हेड। Salary, Salary हेड चालू कितने पे होता है? 15 पे, और एंड कितने पे होता है? 17 पे। ठीक है ना, 15, 16, 17, ये तीन ही सेक्शन से किसके?
Salary के, ठीक है ना। हाउस प्रॉपर्टी चालू होता है 22 पे, खत्म होता है 27 पे। पीजीबीपी चालू होता है 28 पे, खत्म होता है 44 डीबी पे, ठीक है ना। कैपिटल गेन्स 45 पे स्टार्ट होता है, 55 ए पे एंड होता है, एंड आईएफओएस 56 पे स्टार्ट होके 59 पे एंड होता है। आप लोगों को ऐसा बार बार बोल बोल के याद रखना पड़ेगा, तभी आपको रेंज ऑफ सेक्शंस याद होना चालू हो जाएंगे। एक बार रेंज चालू हो गई याद होना, तो उसके बाद उसके अंदर की जो सीक्वेंस है वो चालू याद होता, याद होना चालू होता है। तो ये मैंने अभी तक कम से कम फोर्थ या फिफ्थ टाइम लिखा है ये रेंज, ठीक है ना। आप लोगों ने नोटबुक में भी दो बार लिख के लिया अभी तक ये, ओके। आगे चलता हूं। तो ये सारे चैप्टर में आपको क्या करना पड़ेगा, आप लोगों को उसके हर हेड में आपको क्या जाके पढ़ना पड़ेगा, उस हेड का चार्ज, मतलब एग्जैक्टली उस हेड में क्या टैक्सेबल होता है, फिर उस हेड का कंप्यूटेशनल मैकेनिज्म उस हेड का बता रहा हूं, फिर उस हेड में डिडक्शंस क्या है और उस हेड के एग्जम्पशंस क्या है, और उस हेड में स्पेशल पॉइंट्स क्या है। तो हर हेड में आपको ये पांच पॉइंट पढ़ने होते हैं, charge, computational mechanism, deductions, exemptions and special points, ठीक है ना। ऐसा आपको मैं आपको आगे जाके पढ़ाऊंगा, एक आध हेड होगा तभी आपको ये समझेगा कि मैं बात क्या कर रहा हूं। जो लोग रिवीजन कर रहे हैं उनको समझ में आया होगा कि मैंने क्या बात किया। तो आप लोगों को एग्जम्पशन भी पढ़ने पड़ेंगे हेड वाइज, आपको डिडक्शंस भी पढ़ने पड़ेंगे हेड वाइज, ठीक है ना। इतना हो गया 59 तक आपका खुद का इनकम कंप्यूट हो चुका है अब तक। अब तक हम कौन से सेक्शन तक पहुंच चुके हैं, सेक्शन 59 तक। अब लोग चोरी करने के लिए अपना इनकम वाइफ के नाम पे ट्रांसफर कर देते हैं। फिक्स डिपॉजिट रखना होता है तो छोटे बच्चों के नाम पे फिक्स डिपॉजिट रख देते हैं, क्योंकि हर असेसी को इंडिया में 2.5 लाख का एग्जम्पशन मिलता है। और ये जो असेसी होता है मेन असेसी, उसको ज्यादा टैक्स ना लगे करके वो अपनी इनकम को डिवाइड करता है। जैसे ही Income Tax उसको पकड़ेगा, कभी ना कभी तो पकड़ना ही है, आज चोरी करोगे तो आगे जाके कभी ना कभी पकड़ना ही है, तो गवर्नमेंट उनका इनकम, वाइफ का इनकम, बच्चों का इनकम हस्बैंड के हाथ में क्लब कर देता है, मेन असेसी के हाथ में क्लब कर देता है, उसको बोलते हैं क्लबिंग ऑफ इनकम, ठीक है ना। स्पाउस मतलब पार्टनर, माइनर चाइल्ड वगैरह का, ऐसे आगे जाके आपको पता चलेगा। ये जो चैप्टर है ये चैप्टर सेक्शन 60 से 65 के बीच में चलता है। एक चैप्टर मैंने आपको पता है कि मैंने हैंड रिटन नोट्स में का एक लास्ट पॉइंट, पॉइंट नंबर 25 पेंडिंग रखा हुआ है, एग्रीगेशन ऑफ इनकम या एंटी ब्लैक मनी, उसको हम एग्रीगेशन ऑफ इनकम बोलते हैं। कौन सा इनकम? जैसे क्लबिंग ऑफ इनकम है वैसे क्या है, एग्रीगेशन ऑफ इनकम है। एग्रीगेशन ऑफ इनकम के सेक्शन आप अभी से याद रखना चालू करो, सेक्शन 68, सेक्शन 69, 68 एंड 69, 69A, 69B, 69C, 69D। क्या क्या मैंने बोला, तो कितने सेक्शन हो गए फिर? एबीसीडी के 4, 69 का 5 और 68 का 6, तो टोटल 6 सेक्शन है एग्रीगेशन ऑफ इनकम में। 68, 69, 69A, 69B, 69C, 69D, ऐसा है, बरोबर समझा आपको मैंने क्या बोला? ये 5 सेक्शन है। एग्रीगेशन ऑफ इनकम मतलब क्या, तुमको पकड़ा गया है कि तुम्हारे पास ब्लैक मनी है।
पकड़ लिया तुमको यार, अभी क्या बोलोगे झूठ? या तो तुमने खुद जाके बोल दिया कि साहब मेरे को नींद नहीं आती, जब भी मेरे दरवाजे पे नॉक होता है मुझे लगता है रेड तो नहीं आ गई, मुझको सुकून से सोना है सर। तो या तो आपने खुद जाके Income Tax को बता दिया, या Income Tax ने आपको नोटिस वगैरह भेजा है, उनको पता चल गया, आपको हिंट आ गया कि भाई उनको पता चल गया, अभी तो बताने, बताने के अलावा मेरे पास कुछ नहीं बचा है, ठीक है ना। तो आपने बता दिया कि मेरे पास ब्लैक मनी है, बता दिया, एक्सेप्ट कर लिया आपने ब्लैक मनी है, तो आपको क्या लगता है वो ऐसा टैक्स लगाएंगे up to 2.5 lakh nil, 2.5 lakh to 5 lakh 5% black money है, अभी हक से टैक्स लेंगे ना वो लोग, तो हक से कितने रेट पे टैक्स लेते हैं? तो 60% पे टैक्स लगते हैं। कितने पे? टैक्स का रेट है 60%। इधर मैंडेटरी सरचार्ज लगता है, यूजुअली सरचार्ज 50 लाख के बाद लगता है, इधर मैंडेटरी सरचार्ज है, मतलब लगेगा ही लगेगा, और उसका रेट भी कितना हो गया 25% है। सरचार्ज का रेट कितना है 25%, और बाद में बचा हुआ गार्निशिंग करने के लिए ऊपर से आपको पता ही है सेस भी लगना है, तो आपको इफेक्टिव रेट टैक्स कैसे निकालोगे, 60 का 25% निकालना होता है, तो 60 प्लस 25% करोगे कैलसी पे कितना आता है 75 आ रहा है ना, 75 का फिर 4% ऐड करना है, तो 78% पे तो टैक्स लगता है साहब, मतलब 100 करोड़ पकड़े तो 78 करोड़ तो क्या लेके जाएंगे खाली टैक्स। खाली यही नहीं साहब, पेनाल्टी भी लगेगी, इंटरेस्ट भी लगेगा और जेल भी होगी अभी आपको। तो ये पढ़ना बाकी है। मैंने क्या बोला, यही हमारा पढ़ना, क्या पढ़ना बाकी है अभी से बता रहा हूं मैं। चैप्टर नंबर 1 मेरे हैंड रिटन नोट्स में का सबसे लास्ट कॉन्सेप्ट ये वाला है, एग्रीगेशन ऑफ इनकम। आप बताओगे अभी से क्यों बता रहे हो, आगे बताओ, क्योंकि एक्चुअली में वो चैप्टर नंबर 7 8 में आने वाला है आपके लिए। अभी से क्यों बता रहा हूं, क्योंकि जब आप Income Tax लॉ पढ़ते हो तो पता है आपको प्रोफेशनल्स का हमारा नाम मार्केट में खराब है, हमको चोर बोला जाता है। हमको क्या बोला जाता है? चोर। आप बोलोगे सर हमारी तो बहुत अच्छी इज्जत होनी चाहिए, सीए लोगों की तो इज्जत होनी चाहिए मार्केट में, लेकिन सीए लोगों को इंडस्ट्री में चोर भी बोला जाता है, जबकि ये बहुत गलत है। हम कभी टैक्स की चोरी नहीं करते, टैक्स का चोर अलग होता है, हम खाली उसको रास्ता दिखाते कि इस रास्ते पे चलोगे तो टैक्स की चोरी होगी। तो हम अर्जुन नहीं है भाई, हमारा महाभारत नहीं है, महाभारत किसी और का है, हम कृष्ण है, हम खाली रास्ता दिखा रहे हैं। धनुष्य उठाओ, यहां मारोगे तो टैक्स लगेगा, यहां मारोगे तो टैक्स नहीं लगेगा। अभी यहां से टैक्स लग रहा है तो अभी आपको इस साइड होना है, तो यहां से बांध बचा लोगे। हाँ, कभी कभी क्या हो जाता है, जैसे कृष्ण अर्जुन को बताते थे कि अगर आपने अच्छे कर्म किए तो आपके साथ अच्छे फल मिलेंगे, और आपने अच्छे कर्म नहीं किए तो फल का तो आपको पता ही है। तो टैक्स बचाओगे तो सुकून की नींद नहीं आएगी। बचा है ना तुमने, तो आज खड्डा करोगे तो आज नहीं तो कल गिरोगे उस खड्डे में। तो हम कंसल्टेंट लोग अपने क्लाइंट को क्या बताते हैं कि साहब टैक्स भरो, लेकिन लोगों को टैक्स भरने में इंटरेस्ट ही नहीं है, तो उनको डराओगे कैसे आप? डराना भी तो आप ही का काम है ना। उनको बता देने का कि सर देखो टैक्स नहीं भर, मैं आपको रास्ता दिखाऊंगा सर टैक्स नहीं भरने का, आप मुझको पैसे दे रहे हो, आप बोलोगे नाच के दिखाओ, मैं नाच के भी दिखाऊंगा, टैक्स बचाने की क्या बात हो गई है, ठीक है ना। लेकिन सर मैं जो रास्ता दिखा रहा हूं उस रास्ते पे आगे खड्डा है सर, आपको क्या आ सकती है नोटिस। अभी जो नया वेबसाइट है हमारा Income Tax का पोर्टल है, उसके ऊपर 5000 करोड़ तो अभी तक खर्चा हुआ है। एक वेबसाइट में अगर आपको 5000 करोड़ का अगर पैसा दूं, 5000 करोड़ आप लोगों को दे दिया, समझो यहाँ पे जो ये पांच छह टकले बैठे हैं, तुमको मैंने 5000 करोड़ दे दिया, तुम कैसा वेबसाइट बनाओगे यार? खाली वेबसाइट बनाना है। वेबसाइट डेवलपमेंट आज के तारीख में 3000 से चालू होता है, 3000 रुपीज से चालू होता है। कितने से? हाँ, मैंने तुमको 5000 करोड़ दिए हुए, तो आप लोग कैसा वेबसाइट बनाओगे? अच्छा बनेगा ना, बहुत अच्छा बनेगा ना। तो हमारा जो Income Tax का वेबसाइट है वो 5000 करोड़ का वेबसाइट है। तुमको क्या लग रहा है वो वेबसाइट उधर खाली टैक्स कलेक्ट करने बैठा है? नहीं, उस वेबसाइट में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, उन्होंने एआई लगा के रखे हैं, उसको वो लोग रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? हाँ, वो सिस्टम खुद ही बताएगा कि तू चोर है। सिस्टम को अभी इतना, अभी पहले इंसान को पकड़ना होता था, और इंसान जो गवर्नमेंट ऑफिसर होते हैं आपको थोड़े पता है कि थोड़े इनएफिशिएंट टाइप के होते हैं, तो पहले चूना लगाना आसान था क्योंकि ऑफिसर को खुद ही काम करने में इंटरेस्ट नहीं रहता था। अब ऑफिसर को काम ही नहीं करना है, काम तो किसको करना है? एआई को करना है। और एआई के ऊपर बेसिक लॉन्च होने से पहले 5000 का खर्चा किया गया है, 5000 करोड़ का। ऐसा नहीं कि उधर रुका रुकेगा Income Tax, अभी एआई को अभी और एक्सपांड करते जाएगा, ठीक है ना। एक दिन तो ऐसा आएगा कि तुमने Income Tax रिटर्न में टैक्स बचाने के लिए कुछ एंट्री मारी, उधर ही एआई बताएगा देख, <laughs> उधर ही रेड वार्निंग आना चालू हो जाएगा, ठीक है ना। तो Income Tax को अभी अंडर एस्टिमेट मत करो। फिर भी अगर क्लाइंट बोलता है सर मेरा पैसा मैं रिस्क लेने के लिए रेडी है, आप मेरे को ज्यादा मत सिखाओ, नहीं तो मैं सीए बदल देगा, क्योंकि आप नहीं करोगे तो कोई और तो कर ही देगा। तो उस क्लाइंट को बताने का ठीक है सर आपको सीए बदलना है बदल दो, खाली मुझको कुछ सेक्शंस आपको बताने हैं सर, ठीक है ना। वो Income Tax में ना सर एक सेक्शन है 115 BBE, कौन सा सेक्शन है? BBE। ये कौन से, ये यहाँ पे टैक्स का रेट लिखा है सर, यहाँ पे टैक्स का रेट कितना है? अभी तो बताया तुमको टैक्स का रेट कितना है, 60 प्लस 25% प्लस 4%, इफेक्टिवली कितना आता है ये 78%, क्योंकि पच्चीस टका 60 का होता है और फिर उसका 4%, ठीक है ना। तो ये 78%। सर ये जो टैक्स का रेट है ना सर, ये लगता है, ये कहां पे लगता है? ये 68 पे लगता है, 69 पे लगता है, 69A, 69B, 69C और 69D सर इसमें लगता है। और आप जो अभी काम करने वाले हो ना सर, ये जो आप कर रहे हो, जो भी वो करेगा टैक्स की चोरी करने के लिए, बोलने का सर ये इसमें का एक में किधर तो फॉल होता है।
तो आगे जाके आपको अगर पकड़ लेगा डिपार्टमेंट, पकड़े जाओगे तो सर देखो अभी भरोगे तो तीस टक्का लेगा डिपार्टमेंट, अभी तीस बचाने जाओगे तो आगे कितना लगेगा, तो क्लाइंट बोलेगा तो ठीक है ना सर, आगे का आगे देख लेंगे ना, नहीं तो नहीं भी तो पकड़ता डिपार्टमेंट, बरोबर। तो ना ये तीस लगा ना ये सेवेंटी एट लगा, ऐसा एक साल हो गया, ऐसा दो साल हो गया। उसको बोलने का सर भगवान के घर में ना देर है लेकिन अंधेर नहीं है। वैसे Income Tax के पास ना सर आज उतना सिस्टम स्ट्रांग नहीं है, लेकिन दो तीन साल रुको सर खाली, आप देखो आज दो हज़ार बाईस में आप चोरी करो, दो हज़ार पच्चीस तक अगर आपको नोटिस नहीं आया ना, मैं अपनी मूछ निकाल के दे दूंगा सर। तो नहीं भी आई तो क्या फर्क पड़ रहा है, डरा रहे हो ना तुम उसको, उसको डराना किसका काम है? आप बोलोगे सर गलत काम कर रहे हैं हम उसको डरा के, गलत कहाँ कर रहे हैं, जो प्रोविजन है वही बता रहा हूं ना, घर से तो सेक्शन लाके नहीं बता रहा हूं ना। खाली सेक्शन को इंप्लीमेंट करना है कि नहीं करना वो डिपार्टमेंट के हाथ में है, ठीक है ना। कर सकते हैं क्या वो? आज कर सकते हैं। आज अगर कोई एक सनकी ऑफिसर उधर जाके बैठ गया और बोला मैं खाली एक सौ पंद्रह बीबीई पे नोटिस भेजेगा पूरे देश में, भेजने तो लोग नाचना चालू करेंगे, देख लेना, ठीक है ना। क्योंकि आप बोलोगे सर अठहत्तर परसेंट खाली टैक्स लगेगा ना, बचा बाईस टका तो बचा अभी भी, सौ करोड़ का अब तक चोरी किया है, कितना बच गया? नहीं भाई, इसका दस टका पेनाल्टी लगने वाली है, ठीक है ना। और क्योंकि आपने ये टाइम पे तो भरा नहीं होगा तो आपको क्या लगेगा, इंटरेस्ट भी लगेगा। और सर आपको सात साल तक की क्या हो सकती है, हाँ अब कर लो। अब इतना सब बताने के बाद भी अगर क्लाइंट बोलता है कि सर फिर भी मैं करेगा, तो उसको एक जादू की झप्पी दे दो और उसका रिटर्न फाइल कर दो। बोलो कि सर, बोलेगा गले क्यों मिल रहे हो, क्या पता कब आपको डिपार्टमेंट लेके जाएगा। <laughs> हाँ, और खुद बता देंगे सर मेरे को अगर डिपार्टमेंट ने पकड़ा, क्योंकि आज डिपार्टमेंट क्या कर रहा है, पहले सीए लोगों को अरेस्ट कर रहा है, जो कंसल्टेंट होते हैं उनको अरेस्ट कर रहा है, ठीक है ना। मेरे को डिपार्टमेंट पकड़ेगा ना सर, वो बिना मारे में उनको बताएगा कि एक क्लाइंट ने ऐसा किया है सर, ठीक है ना। मारेंगे तो और बताएगा, लेकिन बिना मारे बताएगा कि एक क्लाइंट ने किया है सर, मैं लिख के देता हूं सर, मैं विटनेस है, ठीक है ना। तो ऐसा डराओगे तो थोड़ा क्लाइंट थोड़ा लाइन पे आएगा, क्योंकि आप लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी है देश में क्या बढ़ाना, टैक्स बेस बढ़ाना, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके हाथ में, सच में आपके हाथ में, और कोई नहीं है। इंजीनियर लोग नहीं बता रहे ये सब बातें, डॉक्टर लोग नहीं बता रहे ये सब बातें, ये बातें बताने वाला एक ही पर्सन है दुनिया में, आप और मैं, ठीक है ना। तो आप लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी, हम प्रोफेशनल लोगों को इसको सीरियसली लेना पड़ेगा। चलो ठीक है, फिर मैंने बोला कि यार लाइफ में कभी ना कभी ना सेट ऑफ भी लेना पड़ता है, क्योंकि बिजनेस चालू करोगे तो कभी बिजनेस लॉस में भी चालू होता है और फिर वो बिजनेस प्रॉफिट में आता है। आप ऐसे नहीं कर सकते कि आप लॉसेस को इग्नोर करो। इग्नोर क्यों करो? मुझे उस साल पहले साल बीस लाख का लॉस हुआ और अगले साल पैंतालीस लाख का प्रॉफिट हुआ, आप पैंतालीस लाख को टैक्स कर दोगे क्या?
अरे पहला यार 20 लाख का जो लॉस किया उसका मुझको क्या दे दो, सेट ऑफ दे दो सर, लेकिन उस साल सेट ऑफ नहीं हो पा रहा है तो क्या कर लो, कैरी फॉरवर्ड कर लो। Income tax में यूजुअली, एक्सेप्शनली तो 4 साल वाला भी पीरियड है, लेकिन यूजुअली आप लॉसेस को 8 इयर्स तक क्या कर सकते हो आप कैरी। तो याद रखना कैरी फॉरवर्ड कितने साल तक होता है, 8 इयर्स यूजुअली, ठीक है ना। दो लॉस ऐसे, स्पेकुलेटिव लॉस एंड एक owning and maintaining of horse races करके एक लॉस आता है, उसको ही आपको खाली कितना मिलता है, 4 इयर्स। लेकिन वो दो छोड़ के बाकी सारे लॉसेस को कितने साल तक आप कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो, 8 इयर्स तक। 8 ईयर अच्छा खासा पीरियड है कि नहीं? 8 साल में भी अगर अपना लॉस अगर आप रिकवर नहीं कर रहे हो तो मेरा तो मानना है कि किधर तो जाके मर जाना चाहिए आपको। फिर ये सब प्रोवाइड करने के बाद ये से, ये सेक्शन 70 टू 80 में चालू है। सेट ऑफ कहां पे हो रहा है, सेक्शन 70 टू 80। तो 1 टू 13 पे तो levy चला, 14 टू 59 तक तो हेड्स ऑफ इनकम चले, 60 टू 65 में तो क्या चला, क्लबिंग चला, 68 69 69 ABCD में क्या चला, aggregation of income, 70 to 80 में क्या चला, सेट ऑफ, ठीक है ना। अब आपका इतना सारा इफेक्ट देने के बाद जो इनकम आपके पास आया उसका नाम होता है जीटीआई। क्या नाम है उसका, जीटीआई, ग्रॉस टोटल इनकम। और ग्रॉस टोटल इनकम में से अभी आपको कुछ क्या मिलेंगे, डिडक्शंस, ठीक है ना। गवर्नमेंट कुछ चीजें इंकरेज करता है, तो कुछ डिडक्शंस ऐसे होते हैं। देखो ये deductions from gross total income यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है ना। तो उन्होंने बोला कि कुछ डिडक्शन जो है ना सर, ये आप पेमेंट करोगे तो ये आपको डिडक्शन मिलेगा। तो मेरा एक स्टूडेंट है, उसने अभी मुझको रिटर्न भरने के टाइम पे मैसेज किया कि मेरे पापा ने लास्ट ईयर 5 लाख का एफडी बनाया था। लास्ट ईयर में कितने का एफडी बनाया था, 5 लाख का एफडी लास्ट ईयर में बनाया था। एफडी अगर आप बनाते हो 5 साल का तो आपको एटीसी में डिडक्शन मिलता है। कौन से सेक्शन में डिडक्शन मिलता है, एटीसी में। लेकिन एक साल में आप मैक्सिमम कितना डिडक्शन ले सकते हो एटीसी में इन्वेस्टमेंट का, 1.5 लाख का। ये लिमिट है, 1.5 लाख से ज्यादा आप डिडक्शन नहीं ले सकते। तो वो मुझे क्या पूछ रहा था, क्या पूछेगा बोलो, आपके पापा होते तो ये क्या पूछते कि लास्ट ईयर में मैंने कितना इन्वेस्ट किया था, 5 लाख, बरोबर। लास्ट ईयर में डिडक्शन कितना लिया है मैंने, खाली 1.5 लाख। करंट ईयर में मैंने एफडी नहीं बनाया, करंट ईयर में एफडी नहीं बनाया, तो लास्ट ईयर का जो एफडी का अमाउंट है बचा हुआ, क्या वो करंट ईयर में दिखा कि मैं करंट ईयर में बेनिफिट ले सकता हूं क्या? सवाल समझा क्या आप लोगों को? 5 लाख इन्वेस्ट किया था ना तभी, तो 3.5 लाख अभी तक यूज नहीं किया ना उसने, तो वो अभी इस साल यूज होगा क्या? आंसर नो। क्यों नहीं होगा? क्योंकि एटीसी जो है ना, एटीसी वो, वो तभी मिलता है जब आपने करंट ईयर में क्या किया हुआ है, पेमेंट किया हुआ है। पेमेंट क्या है मतलब आप करंट ईयर में नया एफडी बनाओ तो ये आपको हम करंट ईयर में डिडक्शन देंगे। तो पापा को क्या करना चाहिए था, 2-3 एफडी बनाने चाहिए थे, ठीक है ना।
ये लास्ट ईयर में एक, एक डेढ़ लाख का बनाना चाहिए था, और दूसरा नॉर्मल एफडी रखना चाहिए था एक साल के लिए, वो तोड़ के करंट ईयर में नया एफडी बनाना चाहिए था, फिर बचा हुआ पैसा तोड़ के अगले साल फिर से नया एफडी बनाना चाहिए था, क्योंकि जब एफडी बनाओगे तो ये आपको डिडक्शन मिलेगा, एफडी नहीं बनाओगे तो आपको डिडक्शन नहीं मिलेगा। सर ये एफडी के जैसे और लाइफ इंश्योरेंस में हो सकता है, प्रोविडेंट फंड में आप पैसे लगा सकते हो, मेडिकल इंश्योरेंस अगर आप लोगे तो एटीडी में आपको डिडक्शन मिलता है, आपने अगर एजुकेशन लोन लिया होगा तो एटीई में आपको डिडक्शन मिलता है, आपने अगर रिपेमेंट ऑफ हाउसिंग लोन किया होगा एटी या अपने घर लोन पे लिया होगा तो आपको एटीईए में आपको डिडक्शन मिलता है। इलेक्ट्रिकल व्हीकल अगर आपने ली होगी ईवी तो आपको एटीईईबी में उसके इंटरेस्ट का डिडक्शन मिलता है। रेंट अगर आप रेंट पे रहते हो तो एटी डबल जी में आपको डिडक्शन मिलता है। आपने अगर डोनेशन किया है, चैरिटी की है तो आपको एटी जी में आपको डिडक्शन मिलेगा। पॉलिटिकल पार्टी को अगर आपने डोनेशन दिया तो एटी जी जी ए और एटी जी जी बी में आपको डिडक्शन मिलेगा, ठीक है ना। फिर कुछ इनकम के बारे में होता है, इनकम आपने अगर वो पर्टिकुलर टाइप का इनकम कमाया तो आपको बेनिफिट मिलेगा। जैसे रॉयल्टी कमाने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इंकरेज करेगा कि डिस्करेज करेगा? इंकरेज करेंगे ना। रॉयल्टी किसको मिलता है? जो पेटेंट रजिस्टर्ड करता है या आईपीआर रजिस्टर्ड करता है, कॉपीराइट रजिस्टर्ड करता है, मतलब तुम इन्वेंटर हो, तुम इनोवेटर हो, तुम्हारे बिना देश नहीं चल सकता, तो तुम्हारे इनकम के ऊपर नॉर्मली तो टैक्स लगना चाहिए था, लेकिन गवर्नमेंट बोलता है तीन लाख तक का हम डिडक्शन देंगे आपको। मतलब अगर आपने पांच लाख कमाया होगा, तीन लाख की रॉयल्टी के तो टैक्स नहीं लगना है। लेकिन कैसे नहीं लगना है? इनकम में पांच लाख जुड़ गया होगा ऊपर, क्योंकि इनकम तो पांच लाख का है, और इधर से क्या हो जाएगा, वो माइनस हो जाएगा, इधर से क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। मैंने क्या बोला समझा आपको? ये होता है एटी क्यू क्यू बी और एटी आर आर बी में, एटी क्यू क्यू बी और एटी आर आर बी में ये होता है, ठीक है ना। अगर आपने नए एम्प्लॉइज को रखा होगा, एम्प्लॉयमेंट को रखा है, आपने क्या किया है, अपनी आपने एक मैन्युफैक्चरिंग Company चालू की और आपने इधर अभी हम समझो अपने अपने गडिंगलज में, कोल्हापुर में हमने क्या किया, एमआईडीसी में जगह ले ली, ठीक है ना, एमआईडीसी में क्या ले ली, जगह ले ली, और हमने क्या किया, अपने यहाँ पे शुगर केन वगैरह बहुत ज्यादा बनता है, ठीक है ना। तो शुगर केन से या शुगर से या शुगर के जो बाई प्रोडक्ट वगैरह होते हैं वो क्या बन सकते हैं। अभी अपने यहाँ पे ग्राउंड नट भी बनता है और अपने यहाँ पे शुगर भी बनता है, इन दोनों को मिक्स कर दोगे तो चिक्की बन जाता है ना, या कैंडीज बन सकती है या आइसक्रीम बन सकता है, जो भी आप बना सकते हो, या कुछ पल्प बना सकते हो, कुछ भी, ठीक है ना। उसकी फैक्ट्री लगा दी हमने और यहाँ पे हमने पांच सौ लोगों को काम, काम पे रखा, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन किया है कि नहीं? तो हमें इंकरेज करना चाहिए कि डिस्करेज करना चाहिए? Income tax इंकरेज करेगा तो मुझे एक बेनिफिट मिलता है eighty double J double A में। कहां पे बेनिफिट मिलता है? Eighty double J double A में। ऐसा एक सेक्शन है, मैं आपको खाली हिंट दे रहा हूं, आपको उसको देखो, आप ये मत सोचो कि मैं आपको पढ़ा रहा हूं, मैं आपको खाली हिंट दे रहा हूं कि ऐसा कुछ तो मेरे लॉ में आगे आएगा, मैं आपको मेंटली प्रिपेयर कर रहा हूं कि आपको आगे जाके क्या क्या पढ़ना है, ठीक है। ये तो ये हो गया, ऐसा एक सेक्शन आगे आपके आएगा, ठीक है ना। फिर इंटरेस्ट इनकम, मुझे बताओ सेविंग अकाउंट तो तुम लोगों का भी होता है कि नहीं? भले उसके ऊपर आप लोगों को कुछ इंटरेस्ट ज्यादा मिलता नहीं है, अठारह रुपया, पच्चीस रुपया, बत्तीस रुपया, लेकिन इनकम इनकम होता है। आपने कभी Income Tax रिटर्न भरा नहीं।
ऐसा मत बोलो कि आपका जीरो इनकम है, सेविंग अकाउंट है तो जीरो इनकम नहीं हो सकता आपका, कुछ ना कुछ तो इंटरेस्ट मिला ही होगा आपको। तो वैसे देश में बहुत सारे लोगों का सेविंग सेविंग बैंक अकाउंट होता है, सेविंग बैंक अकाउंट के ऊपर वो इंटरेस्ट भी कमाते हैं। तो गवर्नमेंट बोलता है कि अगर आपने एसबीए के ऊपर, किसके ऊपर, सेविंग बैंक अकाउंट के ऊपर अगर आपने दस हजार तक का इंटरेस्ट कमाया तो आपको टैक्स भरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये जो टैक्स होता है saving bank interest on deposit in saving bank account, इसका आपको डिडक्शन मिलता है एटी टटा में। कौन से सेक्शन में? एटी टटा, एटी टीटीए, एटी टीटीए ये सेक्शन है। कितने तक का? लेकिन टेन थाउजेंड तक का। तो अगर आपने सेवन थाउजेंड अगर आपने कमाया तो डिडक्शन भी कितने का मिलेगा? सेवन थाउजेंड का। लेकिन अगर आपने फिफ्टीन थाउजेंड कमाया तो टेन थाउजेंड का डिडक्शन मिलेगा, फाइव थाउजेंड आपका आईएफओएस में टैक्स हो जाएगा। मैंने क्या बोला समझा? ओके। फिर सीनियर सिटीजन लोग, सीनियर सिटीजन लोग तो इसी के ऊपर जीते हैं ना यार, इंटरेस्ट के ऊपर। अभी वो जॉब भी पे तो जाते नहीं है, तो उन्होंने इन्वेस्टमेंट करके रखा होता है बैंक में, उसमें से जो पैसे निकलते हैं उसके ऊपर ही वो लोग जीते हैं। तो फिर उनको सीनियर सिटीजन के लिए उन्होंने क्या रूल बना के रखा है, सीनियर सिटीजन के लिए उन्होंने बोला आप एफडी वगैरह से जो कमाओगे वो फिफ्टी थाउजेंड तक आपके ऊपर टैक्स नहीं लगेगा। तो नॉर्मल लोगों के लिए कितने हजार का बेनिफिट है? ओनली सेविंग बैंक अकाउंट का टेन थाउजेंड का। लेकिन सीनियर सिटीजन अगर आपके पास आया तो उसको कितने तक का बेनिफिट देने का? फिफ्टी थाउजेंड का। और ये जो होता है वो एटी टी टी बी में होता है। ये कहां पे होता है? एटी टी टी बी में होता है, ठीक है। फिर अगर कोई हैंडीकैप है, आप कभी मुंबई में जाओगे ना, मुझे मुंबई की एक बहुत अच्छी बात लगती है, मुंबई में ना हर ट्रेन में, मुंबई में ट्रेन होती है हमारी लोकल होती है, हर ट्रेन में ना दो डब्बे होते हैं, एक स्टार्टिंग में और एक एंडिंग में, ट्रेन के स्टार्टिंग में और ट्रेन के एंडिंग में दो ऐसे कोच होते हैं जो स्पेशली एबल्ड लोगों के लिए बने जाते हैं। मतलब आप अपनी भाषा में क्या बोलते हो उनको? हैंडीकैप बोलते हो, ठीक है ना। हैंडीकैप, ब्लाइंड, ऐसे लोगों के लिए डब्बे बनाए जाते हैं, कोच होते हैं। इसका क्या मतलब है कि मुंबई में हैंडीकैप लोग हर ट्रेन में दो डब्बे, ये ऐसे नहीं कि दो घंटे में एक ट्रेन आएगा उसमें एक डब्बा है, हर ट्रेन में, और तीन से पांच मिनट पे ट्रेन जाती है on an average, peak hours में थ्री मिनट टू एक प्लेटफॉर्म पे कौन से भी साइड पे थ्री मिनट टू फाइव मिनट में एक ट्रेन पास होती है। और हर ट्रेन में हैंडीकैप में आपको लोग दिखेंगे, और कभी कभी गर्दी भी दिखेगी, मतलब वो भी भरा हुआ डब्बा है। मतलब कोई मुंबई में बोथ आई ब्लाइंड है या ही कैन नॉट वॉक, या उसके हाथ नहीं है, उसके पैर नहीं है, या वो पोलियो विक्टिम है, और साला वो भी उठ के जॉब पे जा रहा है रोज। ये तुमको समझ रहा है क्या मैं क्या बता रहा हूं? हैंडीकैप पर्सन भी दो बोथ आई ब्लाइंड क्या होता है, तुम इमेजिन करोगे तुम बोथ आई ब्लाइंड होगे तो तुम घर के बाहर नहीं निकलोगे। वो बंदा घर के बाहर निकल रहा है, रोड क्रॉस कर रहा है, प्लेटफॉर्म चढ़ रहा है, प्लेटफॉर्म से उतर रहा है, चालू ट्रेन, मतलब वो ट्रेन पकड़ रहा है, ट्रेन छोड़ रहा है, फिर उधर उतर के ऑफिस में जा रहा है, किधर काम कर रहा है बेचारा।
मतलब मुंबई के लोगों का स्पिरिट देखने लायक है भाई। हम लोग मतलब यहाँ पे हमारे हैंडीकैप लोग भी मेहनत करके काम कमा रहे, हमारे ऐसे नहीं सारे देश में करते होंगे, लेकिन मुंबई में पक्का कर रहे, हर तीन मिनट में कर रहे। और आप एक घंटा किसी स्टेशन पे खड़े रहो तो आपको दिखेगा कि यार ब्लाइंड लोग भी मतलब जॉब पे जा रहे हैं, प्रेग्नेंट लेडीज भी जॉब पे जा रही है। And when I say pregnant ladies that means it is visibly pregnant, मतलब शायद उनका सिक्स मंथ चालू है, शायद सेवेंथ मंथ चालू है, शायद एट मंथ चालू है। और ऐसे केस में भी वो लोग कहां पे जाते हैं? ये जॉब पे जाना मुंबई में डिफिकल्ट नहीं है, मुंबई में ना वो ट्रैवल करना डिफिकल्ट है, और वो लोग ट्रैवल करें। और तुम्हारे पास सालों दो हाथ दो पैर भगवान ने दिया हुआ सब कुछ है, खाली दिमाग थोड़ा कम है। <laughs> और फिर तुम लोग को क्या क्या करना चाहिए, how can you take your life comfortably, कि मेरे को थोड़ा कंफर्ट मिल जाए तो मजा आ जाए। शर्म आनी चाहिए तुम लोगों को, सच बता रहा हूं। उनको देख के तो तुमको क्या आनी चाहिए, शर्म आनी चाहिए, क्योंकि उनको देख के मेरे को प्राउड फील होता है। और मेरे को प्राउड क्यों फील होता है? क्योंकि मेरे यहाँ पे एक सेक्शन है जो बोलता है प्राउड फील होना चाहिए तुझको, और वो सेक्शन का नाम है एटीयू। सेक्शन का नाम क्या है? एटीयू। सेक्शन एटीयू बोलता है कि अगर सामने वाला बंदा हैंडीकैप और फिर भी पैसे कमा रहा है साहब, हम उसको स्टैंडर्ड डिडक्शन देंगे सेवेंटी फाइव थाउजेंड का, मतलब उसकी इनकम में से सेवेंटी फाइव थाउजेंड माइनस हो जाएगा। माइनस हो जाएगा मतलब उसके ऊपर अगर नॉर्मल लोगों को अगर टू पॉइंट फाइव लाख तक टैक्स नहीं लगता तो इसको two point five lakh plus seventy five thousand, मतलब थ्री लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड तक इसको टैक्स नहीं लगेगा, क्योंकि उसके इनकम में से सेवेंटी फाइव थाउजेंड माइनस होने वाला है। और अगर बोथ आई ब्लाइंड है, अगर वो क्या है तो उसको हम बोलते हैं सीवियरली हैंडीकैप। अगर उसके बॉडी का एटी परसेंट प्लस नॉन मूवमेंट, वो क्या बोलते हैं, एटी परसेंट प्लस बॉडी अगर उसकी डिसेबल है, ठीक है ना, स्टीफन हॉकिंग जैसा, ठीक है ना, अगर वैसा है और उसने उसने इनकम कमाया हुआ है एटी परसेंट प्लस, तो उसको सीवियर हैंडीकैप बोला जाता है, सीरियस हैंडीकैप। उसको हमने वन लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का स्टैंडर्ड डिडक्शन देना है। गवर्नमेंट हैंडीकैप लोगों को अप्रिशिएट कर रहा है, लेकिन उन हैंडीकैप लोगों को नहीं जो रास्ते पे बैठ के भीख मांग रहे हैं, उन हैंडीकैप लोगों को जो घर से निकल रहे हैं और हैंडीकैप होने के बाद भी पैसा कमा रहे हैं, क्योंकि ये जो डिडक्शन है ये जीटीआई में से मिलता है। कहां से मिलता है? जीटीआई मतलब ग्रॉस टोटल इनकम। जिसका टोटल इनकम ही नहीं है उसको एटीयू पता भी नहीं होगा ना। अरे जिसका इनकम है उसी को तो बेनिफिट मिलना है। इसका यह मतलब है या तो वो बिजनेस कर रहा है, या तो वो जॉब कर रहा है, या तो उसने उसने अपने नाम पे प्रॉपर्टी चढ़ा के रखी, इन्वेस्टमेंट करके रखा, इन्वेस्टमेंट से कमा रहा है, है कि नहीं? तो हैंडीकैप शुड नॉट, देखो फिजिकली रेस्ट्रिक्शन है, इसका ये मतलब नहीं कि आपको ब्रेन से भी आप रेस्ट्रिक्ट करो अपने आप को। You learn from Stephen Hawkins, no, उसके बॉडी का 90 प्लस पार्ट लास्ट लास्ट में नॉन मूवेबल थे, बट स्टिल ही वाज इन्वेंटर, ठीक है ना। तो ऐसी बात होती है, तो मुझे अच्छा लगता है कभी कभी कुछ कुछ सेक्शन से आप लोगों को रिस्पेक्ट फील होता है कुछ लोगों के लिए। तो मैंने क्या बोला, income tax पढ़ने से नहीं आता आपको, income tax तब तक पढ़ना है जब तक income tax आपके अंदर घुस ना जाए। और एक बार income tax आपके अंदर घुस गया ना, आप रास्ते से खाली चलते जाओ और आपको चीजों का लॉजिक क्लियर होते जाएगा। You just walk and keep your eyes open and you will see tax is everywhere. वो income tax अंदर जाने के बाद, जब तक अंदर नहीं जाता तब तक क्या करने का, रीड करते रहने का, रीड करते रहने का, रीड करते रहने का। एक फैकल्टी से नहीं समझता, दो फैकल्टी का देखने का, दो फैकल्टी से नहीं समझता, तीन का देखने का। आज डिजिटलाइजेशन नहीं है तो क्या कि तुम्हारे घर घर में फैकल्टी है। हाँ, हमारे टाइम पे हम स्टूडेंट है, हमको नहीं समझता था, हमको एक ऑथर का बुक सब पर, परचेस करना पड़ता था। एक ऑथर का नहीं पढ़ के समझ में आ रहा था, दूसरे ऑथर का बुक लाना पड़ता था। ऑथर का भी नहीं समझाता था हम लोगों को, हमें दो बुक रख के पढ़ने पड़ते थे, तीन बुक रख के पढ़ने पड़ते थे। मॉडल तो था ही था, और अभी अच्छा वाला मॉडल अभी आ रहा है। हमारे टाइम पे जो मॉडल निकलता था खाली लॉ कॉपी पेस्ट करके देते थे वो लोग, चार्ट नहीं, ग्राफ नहीं, कुछ नहीं। तो हमने उस टाइम पे स्टडी की है, 2008, 2009, 2010 की बात कर रहा हूं मैं। तभी का कभी का पुराना मॉडल किधर गलती से मिल गया तो ओपन करके देख लेना कितना बोरिंग सा टेक्स्ट होता था। और वो रेफरेंस, उसको समझने के लिए रेफरेंस बुक परचेस करने पड़ते थे मार्केट में से। तो वो हालत नहीं है अभी आपकी। इंस्टीट्यूट ने क्या क्या नहीं किया आप लोगों के लिए। इंस्टीट्यूट ने लॉ लिखा है, लॉ को एक्सप्लेन करने के लिए चार्ट बनाए हैं, केस स्टडी दी है, इलस्ट्रेशन दिए, चैप्टर एंड के एमसीक्यू दिया है, एमसीक्यूज के बाद क्वेश्चन आंसर दिए, पास्ट एग्जाम क्वेश्चन दिए हुए, और रिविजनरी चार्ट भी बना के दिए, और फैकल्टी अलग से फोकट में मिल ही रहा है। तो इतना सब होने के बाद भी अगर तुम लोगों को नहीं समझ रहा है तो सच में तुम्हारी जनरेशन के ऊपर ना दया आनी चाहिए फिर लोगों को, ठीक है। ओके, ये चार्ट आप लोगों ने अपने बुक में लिखा हुआ है, आपको पता होगा तो। नहीं नहीं, दोनों कैसे मिलेगा, या तो, तो नॉर्मल हैंडीकैप होगा या तो सीवियर हैंडीकैप होगा ना, दोनों एक टाइम पे कैसे हो सकता है बंदा, ओकेशनली, ठीक है ना। कंप्यूटेशन ऑफ टोटल इनकम का चार्ट के सबसे पहले आपको लीगल स्टेटस निकालना होता है। क्या निकालना होता है? लीगल स्टेटस के ऊपर क्या निकलता है? Residential status. रेसिडेंशियल स्टेटस निकालने के बाद पांच हेड, मैंने बोला यहां तक आपकी levy है तो यहाँ पे Section 1 to Section 13 लगता है, ठीक है ना। यहाँ पे ये डिवीजन करना है, ये section 14 में लिखा हुआ है। टोटल इनकम को पांच हेड में डिवाइड करना है, कौन से सेक्शन में लिखा है? 14 में। फिर Salary 15 टू 17, हाउस प्रॉपर्टी 22 से 27, ठीक है ना। पीजीबीपी 28 से लेके 44 डीबी तक, कैपिटल गेन 45 से लेके 55 ए तक, ठीक है ना। Income from other source 56 to 59, इतना सब होने। अच्छा, इस हेड में आपको क्या क्या करना पड़ेगा? आपको प्रोविजंस लगाने पड़ेंगे, चार्जिंग सेक्शन लगाना पड़ेगा, डीमिंग सेक्शन लगाना पड़ेगा, डिडक्शंस लगाने पड़ेंगे, एग्जम्पशंस लगाने पड़ेंगे, वो हेड्स में बता रहा है। इतना सब होने के बाद 59 तक इंसान खुद का इनकम निकाल लेता है। खुद के इनकम में फिर उसने जो झोल करके रखा होता है, इधर उधर ट्रांसफर मार के रखा होता है, अगर वो पकड़ा गया तो वो क्लब होता है, वो 62 65 के सेक्शन में क्लब होगा, ठीक है ना। फिर मैंने क्या बोला, यहाँ पे एक एग्रीगेशन ऑफ इनकम का भी प्रोविजन आता है, वो 68 टू 69 डी तक जाता है, 68 टू 69 डी तक जाता है। फिर 70 टू 80 क्या चलता है, set off and carry forward. ये इतना सब करने के बाद आपके, आपको क्या मिल जाता है, जीटीआई। जीटीआई में से 80C से लेके 80U तक, कहां से, 80C से लेके 80U तक अलग अलग सेक्शंस आते हैं जिसमें आपको गवर्नमेंट इंकरेजमेंट देता है कुछ अलग अलग एक्टिविटी करने का, किधर इन्वेस्टमेंट करने का, किधर मेडिकल इंश्योरेंस लेने का, कभी गरीबों के लिए दान धर्म करने का, ठीक है ना, कभी रॉयल्टी वगैरह के ऊपर, ऐसे अलग अलग चीजों के ऊपर गवर्नमेंट आपको इंकरेजमेंट देता है, डिडक्शन देता है। क्या देता है, जिनको बोला जाता है deductions from GTI, deductions from, तो डिडक्शन दो बार आते हैं सर, डिडक्शन ऊपर भी आएंगे और डिडक्शन यहां पे भी आएंगे। तो इन दोनों डिडक्शन में फर्क क्या है, इधर Salary में से डिडक्शन मिलता है पर्टिकुलर इनकम में से, इधर हाउस प्रॉपर्टी में से डिडक्शन मिलता है, इधर पीजीबीपी में से डिडक्शन मिलता है, इधर कैपिटल गेन में से डिडक्शन मिलता है। मतलब हेड स्पेसिफिक होता है। अगर वो डिडक्शन इस हेड में मिला तो इसी हेड में मिलेगा, इस हेड में नहीं मिला तो बाजू वाले हेड में ले लूं क्या, ऐसा नहीं होता। जैसे Salary में आपको पता होगा तो 50,000 का स्टैंडर्ड डिडक्शन है, 50,000 का स्टैंडर्ड, गवर्नमेंट 50,000 माफ करता है आपको, टैक्स नहीं लगाता 50,000 की Salary पे, ठीक है ना। तो अगर आपकी इस साल Salary नहीं है तो क्या आप हाउस प्रॉपर्टी में से माइनस कर सकते हो? नहीं ना, क्योंकि जो Salary के लिए बनाया गया है Salary में ही यूज हो सकता है। हेलो, तो ये हो गए हेड स्पेसिफिक डिडक्शन, इनको क्या बोला जाता है, हेड स्पेसिफिक डिडक्शन। ये जो डिडक्शन है नीचे, ये कहां के हैं, जीटीआई के है। कहां के हैं, मतलब ये हेड स्पेसिफिक नहीं है, ये पांचों हेड के टोटल में से माइनस होते हैं। मैंने क्या बोला समझा आपको, ठीक है ना। और फिर इसका होता है टोटल इनकम, आगे क्या है, और टोटल इनकम के ऊपर आपको क्या मल्टीप्लाई करना पड़ता है, rate of tax. Total income के ऊपर क्या मल्टीप्लाई करोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, टैक्स। ओके, ये हो गया कंप्यूटेशनल मैकेनिज्म। क्या हो गया यहाँ पे, कंप्यूटेशनल मैकेनिज्म। तो एक देखो यहाँ पे फिर आपको टैक्स रेट लगाने पड़ेंगे, टैक्स रेट लगाओगे तो अच्छा रिबेट और सरचार्ज भी लगाना पड़ेगा। मैंने बताया था तीन टाइप का अपना पॉपुलेशन होता है, ठीक है ना। एक तो लोअर क्लास ना, लोअर क्लास मतलब गरीब लोग, इनको क्या मिलता है, रिबेट 87 ए का, ठीक है ना। और एक होता है रिच क्लास, रिच क्लास को क्या लगता है, सरचार्ज। और एक मिडिल क्लास होता है, मिडिल क्लास को ना ही रिबेट मिलता है ना ही उसको सरचार्ज लगाते हैं। वो क्लास कहां से कहां तक चलता है, तो रिबेट पांच लाख तक मिलता है। पांच लाख के इनकम तक क्या मिलता है, रिबेट। रिबेट मतलब आपको टैक्स नहीं लेना है, डिस्काउंट देता है गवर्नमेंट। गरीब लोग हो यार, इतना भी आपने कमाना चालू नहीं किया है। पांच लाख के ऊपर पचास लाख तक अगर आप कमाते हो तो ये फोर्टी फाइव लाख वाला जो कैटेगरी है ये मिडिल क्लास वालों का है, इनको ना गवर्नमेंट डिस्काउंट देता है ना एक्स्ट्रा टैक्स लगाता है, ठीक है ना। ये कहीं के नहीं है, ना घर के ना घाट के, ठीक है ना। इनको तो राशन भी नहीं दे रहा आजकल गवर्नमेंट, ठीक है। और फिर पचास लाख के ऊपर के बंदे लोग आते हैं, फिफ्टी लाख, ये ये ढंग से अमीर हो गए। आप एक साल में अगर आप पचास लाख के ऊपर कमा रहे हो, मतलब मोटा मोटी आप चार से पांच लाख रुपया महीने का कमा रहे हो भाई, अब ये अमीर है। अब इसको हम बोलते भैया आप Income Tax तो दो ही दो, वो तो सब देते हैं, एक काम करो आप सरचार्ज भी दे दो। कितना सर? पचास लाख से अगर एक करोड़ तक का होगा तो टेन परसेंट एक्स्ट्रा सर, ज्यादा नहीं, खाली जितना टैक्स निकाला है उसके ऊपर और दस टक्का जोड़ दो बस। वन करोड़ टू टू करोड़ होगा तो कुछ नहीं, fifteen percent. Two crore to five crore होगा तो ओनली ट्वेंटी फाइव परसेंट। और फाइव करोड़ से भी, अरे फाइव करोड़ से ज्यादा कमा रहे हो आप, अब हमको भी टेंशन आ रहा है, तो थर्टी सेवन परसेंट दे दो। ये ये जो परसेंटेज हम लगा रहे हैं ये किसका लगा रहे हैं, इनकम के ऊपर लगा रहे हैं कि Income Tax के ऊपर लगा रहे हैं? Income Tax के ऊपर लगाते हैं, ठीक है। रिबेट के तीन कंडीशन मैंने आपको पढ़ाए थे। इंडिविजुअल होना चाहिए, मतलब Company को रिबेट नहीं मिलता, और Resident होना चाहिए, मतलब Non Resident इंडिविजुअल को बेनिफिट नहीं मिलता, और उसका टोटल इनकम जो है, टोटल इनकम जो ऊपर अभी निकाला आप लोगों ने, ये वाला, ये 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 टोटल इनकम, Salary वगैरह नहीं, ये टोटल इनकम कितने से कम होना चाहिए, फाइव लाख से कम होना चाहिए। तो रिबेट कितने तक का मिलता है, ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड। वैसे भी two point five lakh to five lakh तक का टैक्स अमाउंट क्या होता है, ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो टेक्निकली हम बोलते हैं कि पांच लाख तक आपको इंडिया में टैक्स नहीं लगता, ठीक है ना। फिर गवर्नमेंट क्या करता है, गार्निश करने के लिए क्या बोलता है, भैया देखो देश डेवलप करना है तो देश में दो चीजें डेवलप करनी पड़ेगी, देश का हेल्थ केयर और देश का एजुकेशन, और इसके लिए थोड़ा एक्स्ट्रा टैक्स दे दोगे तो क्या गलत है आपको, क्या प्रॉब्लम है, थोड़ा सा और मांग रहे हैं तो कितना और मांगते हो लोग, फोर परसेंट। ये Income Tax के ऊपर लगता है, ये Income Tax, लेकिन वो इंक्लूडिंग सरचार्ज, मतलब सरचार्ज लगा होगा तो उसके ऊपर पहले सरचार्ज लगाने का, उसके बाद सेस लगाने का, फोर परसेंट, ठीक है ना। अब यहां तक आपका क्या हो गया, टैक्स कंप्यूट हो गया। यहां तक क्या हो गया, टैक्स levy हो गया, कंप्यूट हो गया। अभी क्या बचा, अरे चार चीजें पढ़नी है ना Income Tax में, levy, computation, collection and procedure. तो levy हो गया, कंप्यूटेशन हो गया, अभी क्या आएगा, कलेक्शन। अभी Income Tax आपसे क्या करेगा, टैक्स। अरे तेरे अकाउंट से पैसा उनके अकाउंट में जाना चाहिए ना, वो कौन से कौन से फॉर्म में जाता है, एडवांस टैक्स के फॉर्म में जाता है, टीडीएस के फॉर्म में जाता है और टीसीएस के फॉर्म में भी जाता है, और कुछ बच जाता है तो सेल्फ असेसमेंट टैक्स के फॉर्म में जाता है। चार चार फॉर्म में गवर्नमेंट क्या लेता है आपसे, टैक्स ले लेता है। सर अगर मैंने ऑलरेडी ज्यादा टैक्स कम, ऑलरेडी अगर मैंने कम टैक्स भरा है तो अभी बचा हुआ टैक्स है वो तो भर देगा, अभी टैक्स पेबल आएगा लास्ट में। और अगर तूने पहले से ज्यादा टैक्स भर दिया है तो अभी क्या आएगा, रिफंडेबल भी आएगा, गवर्नमेंट आपको रिफंड भी करता है। टैक्स का राउंडिंग ऑफ कितने रुपए में करने का, टेन रुपीज में करने का मैंने बताया था, आपको याद है, टैक्स अमाउंट का टू एटी एट बी में और इनकम का राउंडिंग ऑफ भी टेन रुपीज में ही मल्टीप्लाई करने का। तो अगर आपका रिफंड अगर टू थर्टी एट रुपीज है तो गवर्नमेंट आपको टू थर्टी एट नहीं देगा, कितना देगा? टू फोर्टी देगा, राउंडिंग ऑफ करके देता है। टू फिफ्टी, टू थर्टी फोर है तो टू थर्टी देगा, ठीक है ना, चार रुपया छोड़ देने का। अभी यहाँ पे यहां तक ये हो गया। अभी क्या करना पड़ेगा आपको? फाइलिंग ऑफ रिटर्न। ऑफिस में सबसे लास्ट काम क्या होता है अभी? Income tax रिटर्न फाइलिंग होता है। ये कौन से सेक्शन में फाइल होता है Income tax में? वन थर्टी नाइन, ये सेक्शन है Income tax का, इस सेक्शन में फाइलिंग होता है, ठीक है ना। फाइलिंग करने के बाद वेरिफिकेशन भी करना पड़ता है। आप आधार ओटीपी मांग रहे हो आजकल क्लाइंट लोगों के पास, वो सेक्शन वन फोर्टी में मांगते हो। कौन से सेक्शन में मांगते हो? वन फोर्टी में। और किसी किसी का आपने देखा होगा तो खाली सिलेक्टेड लोगों का ही आपने एडिशनल टैक्स मांग के भरा होगा, बहुत ज्यादा लोगों का टैक्स नहीं भरा होगा आपने, सिलेक्टेड लोगों का ही आपने क्या भरा होगा, एडिशनल टैक्स मांग के पे किया होगा, वो आपने भरा होता है सेक्शन वन फोर्टी ए में, उसको एसए टैक्स बोलते हैं। कौन सा tax? SA tax, self assessment tax. तो मैंने आपको अलग अलग सेक्शंस बताए आज, इतने सारे सेक्शंस आपको पता होने चाहिए। ओके।